भाइयों नमस्कार। भाइयों एक वीडियो मैंने पहले बनाई थी कोसा 13235 की पेड़ी की कि हमारी पेड़ी गन्ने में कितना एवरेज आया। तो भाइयों पेड़ी गन्ने का तो मैंने बता दिया। ये भाइयों हमारा 13235 का पौधा गन्ना है, डबल लाइन ट्रंच। तो भाइयों आज मैं बताऊंगा कि 13235 में ऐसी क्या कमी है जिससे किसान भाई थोड़ा सा विचलित हो रहे हैं कि इसे लगाएं या नहीं लगाएं, क्योंकि भाइयों 13235 में गन्ना बिना बीमारी के हो जाता है, कोई बीमारी नहीं आती, कोई कीटनाशक फंगिसाइड देने की ज़रूरत नहीं है और कोई रोग नहीं आता, ना कोई कीट। इसमें भाइयों आज मैं बात करूंगा कि दिक्कत क्या है कोसा 13235 में लगाने में। आपको ये देखो प्लाट चमक रहा होगा, पौधा सहरा, ये भाइयों सीधा खड़ा है। भाइयों 3 बार बंधाई करवा दी हमने इसमें, डबल लाइन ट्रंच है। और ये आगे को दिखाऊं, देखो इसमें दिक्कत क्या आई, आज मैं बात करूंगा इस बारे में। ये देखिए भाइयों ये गिरने लगा है गन्ना, और यहाँ पर देखिए 3 बार बंधाई होने के बावजूद भी ये गन्ना भाइयों गिर गया। भाइयों इसमें सबसे ज़्यादा जो कमी है, ये कमी आप बड़ी मान लो या छोटी, लेकिन मेरे हिसाब से तो काफ़ी बड़ी कमी है, क्योंकि भाइयों ये गिरता बहुत जल्दी है। आप 3 बार बंधाई करवाओ, गन्ने में मिट्टी चढ़वाओ या 4 बार बंधाई करवाओ, गन्ना भाइयों ये गिरता ज़रूर है। कोसा 13235 का। कुछ ही किसान भाई ऐसे होंगे जिनके पास ये बिल्कुल सीधा गन्ना खड़ा होगा। हमारे पास भी सीधा गन्ना है, ऐसी बात नहीं है, कुछ ही मेड़े गिरे हैं ये, लेकिन इसमें दिक्कत क्या है, चलो गिर गया कोई बात नहीं, इसमें गिरते ही इसका वजन भाइयों बहुत कम निकलता है। इसमें वजन, अगर आपका गन्ना कोसा 13235 है और वो नीचे गिर गया और ज़मीन से लग गया, तो भाइयों उसमें मेन दिक्कत है वजन कम की, वजन नहीं निकलता उस गन्ने में। अगर आपका गन्ना बिल्कुल सीधा खड़ा 13235, आपने जैसे भी रोक कर रोक लिया, चाहे आपने 5 बार बंधाई करवाई, मिट्टी 2 बार चढ़ाई करवाई, अगर आपने गन्ना रोक लिया कोसा 13235, तो भाइयों बहुत अच्छा वजन निकलता है और इसमें भाइयों कोई रोग नहीं आता, ना कोई कीट, इसमें कोई भी कीटनाशक फंगिसाइड देने की ज़रूरत नहीं है। ये इसका प्लस पॉइंट है। दूसरी बात, इसमें भाइयों एक दिक्कत हो रहा है, वजन घटता क्यों है? एक तो भाइयों इसमें नीचे गिरते ही ये ज़मीन से टच हो जाता और इसकी आंख है मोटी। देखो ये भाइयों जो गन्ना देखो इधर ये सीधा खड़ा है बिल्कुल, इसमें भाइयों कोई आंख नहीं फूटती है। लेकिन जो गन्ना भाइयों नीचे गिरना लगाना ये तिरछा हो गया, ये देखो इसमें भाइयों ये आंख फूटने की समस्या है। ये देखिए मैं बात वही बताऊंगा जो बिल्कुल है।
ये देखिए आगे को दिखाऊं, ये देखिए, ये भाइयों आंखें फूटने लगी और आंखें फूटने का मतलब है इसमें रिकवरी भी कम आएगी और इसमें वजन भी कम निकलेगा। ये देखो, ये बिल्कुल आगे सीधा है गन्ना, इसमें कोई आंख नहीं फूट रही। अगर आपके गन्ना बिल्कुल सीधा है और ऊपर से कोई रोग या कीट नहीं है भाइयों, इसमें कोई आंख नहीं फूटती। अगर हाँ ये गिर गया तो भाइयों हंड्रेड परसेंट आँख भी फूटेगी और भाइयों ज़मीन से लगेगा और तो वजन भी कम निकलेगा। तो भाइयों ये इसमें मेन दिक्कत है, इसलिए आप अगर कोसा तेरह दो सौ पैंतीस लगाने की सोच रहे हैं तो बड़े आराम से लगाएं, कोई आपको ज़्यादा कीटनाशक फंगिसाइड देने की ज़रूरत नहीं है, बहुत बढ़िया बीज है। लेकिन अगर ये ढह गया तो भाइयों इसमें वजन की समस्या है वाकई में। अगर आपने आपके गन्ना ये गिर गया तो वजन थोड़ा सा, ऐसा नहीं है बिल्कुल ही कम हो जाएगा, थोड़ा सा कम निकलेगा दस पंद्रह परसेंट। तो भाइयों इसलिए मैंने आज ये वीडियो बनाई क्योंकि सभी किसान भाइयों को पता चलना चाहिए। कुछ किसान भाई तो बता देते हैं, कुछ नहीं बताते, लेकिन ये इसमें मेन दिक्कत है गिरने की। गन्ना ज़्यादातर सब वैरायटियाँ गिरती हैं, लेकिन इसमें गिरने के बाद वज़न थोड़ा सा घटता है। वैरायटी में और में भी जैसे जीरो दो सौ अड़तीस है, गिरने के बाद उसमें भी कम होता है वज़न, लेकिन उसके पर वो कुछ कम परसेंट उसका गन्ना वज़न कम होता है, लेकिन इसमें कुछ परसेंटेज ज़्यादा कम हो जाती है गिरने के बाद, गन्ना इसलिए कम निकलता। तो भाइयों एक दिक्कत हो रही इसमें, दिक्कत ये है, ये भाइयों अगर आप अगाया गन्ना सिंपल विधि से बोओगे तो भाइयों उसमें मेड़ा ज़्यादा कर जाता कल्ले, तो पतला रह जाता। अगर आप इसे कुछ छिद्दा बोएंगे, कुछ किसान भाई ये कहते हैं ना कि गन्ना पतला है, अगर भाइयों इसे आप गैप से बोएंगे, जैसे ट्रंच विधि से आप बो रहे हैं और उसमें मेड़ा आप कम लेंगे तो भाइयों गन्ना हंड्रेड परसेंट काफ़ी मोटाई है, ऐसी बात नहीं है। हमारे गन्ने में भी मोटा गन्ना भी है, पतला गन्ना भी है। आपको मैं दिखाऊं, ये देखिए इसमें कल्ले ज़्यादा हैं तो ये गन्ना देख लो, मोटाई इसमें थोड़ा सा मीडियम है, और जहां इसमें कल्ले कम है इसी खेत में, ये देखिए दिखाऊं मैं तुम्हें, वहाँ भाइयों मोटाई काफ़ी है, ऐसी बात नहीं है। ये देखिए ये मोटाई अच्छी है इसमें। तो भाइयों इसमें मोटाई तभी बढ़ेगी इस गन्ने की अगर आप इसमें कल्ले कम लोगे। और मेन दिक्कत एक ये है किसान भाइयों के साथ, अगर आप अड़तीस लगाते हैं उसमें शहरी बरसात शहरी गर्मियों आपको टंकी उठा कर रखनी पड़ती है कि बार बार स्प्रे। इसमें भाइयों कोई स्प्रे की ज़रूरत नहीं है, इसमें मेन बढ़िया बात सबसे ये है। और आप ना ही कोई टॉनिक लगाओ, जैसे आप कल्ले के लिए या बढ़वार के लिए टॉनिक देते हैं एक्स्ट्रा डोज, उसकी भी ज़रूरत नहीं है। सिंपली डोज है, यूरिया लगाते रहें हर पानी पे पाँच किलो बीघे का, बहुत बढ़िया रिजल्ट आता है। और ना ज़्यादा एन पी के देने की ज़रूरत, ना ज़्यादा फंगिसाइड कीटनाशक देने की ज़रूरत, और बड़े आराम से हल्की लागत में ही अच्छा गन्ने की पैदावार हो जाती है। बस इसका गिरने का ध्यान रखें।
तो भाइयों, आपके पास तेरह दो सौ पैंतीस है तो ज़रूर बताएं कमेंट में या फ़ोन कॉल पर कि आपका गन्ना कैसा हो रहा है, आपका गन्ना प्रति बीघे में कितना निकला ये भी बताएं। तो भाइयों, वीडियो आपको कैसी लगी ये कमेंट में ज़रूर बताएं। ठीक है भाइयों, धन्यवाद, नमस्कार।